अब रुख करते हैं खबरों का मध्य प्रदेश की राज़ानी भुपाल में ग्रामांत्री डॉक्टर नरुता मिश्रा ने प्रेस कॉन्फरेंस की जोरान उन्होंने कई मुद्दों पर चर्चा की जिसमें कोरोना कुले कर उन्होंने कहा कि प्रदेश में कोरोना केस्ति में हैं सर्फ 134 सेक्टिव केस बचे हुए हैं वहीं कॉंग्रिस की आभार यात्रा पर तंज कस्ति हुए उन्होंने कहा कि 15 महीने में कमलनाथ सरकार ने सिर्फ ट्रांसफर उद्योग चलाया है जनता की सेवा नहीं की है इसके अलावा दिग्विजे सिंग के ट्वीट पर उन करते हुए आपने किसी आतंकवादी की आलोचना करते देखा है दिग्विजे सिंग जब आलोचना करेंगे संग की ही करेंगे वो जब चाहेंगे तो संग कोई परतवन्द की बात करेंगे हिंदू बादी संग ठने और दिग्विजे सिंग ने इसलिए कभी रोहंग्याओं पर प्रतिमन लगानी की सुना अपने के दिगवेजाय सिंग ने का नहीं सुना होगा इससे दिगवेजाय सिंग की सोथ पर दर्सित होती है कि किस तरह का बिभाजन कारी सोच दिगवेजाय सिंग का अब कल कमला जी दिगवेजाय सिंग जी आसीरबाद देने गए थे इसलिए उन्हें काओगा कि इनने कुछ किया नहीं है दोनों ने इसलिए उन्हें काओं काम करने दोता हो काम जए इस उमर में अब क्या करेंगे उनकी उमर अशिरबात देने और लेने की है तो दे रहे हैं और ले रहें